हम ये सोच सोच कर परेशान हो गए हैं कि किसी भी लफ्ज़ को कैसे पहचानें कि वो muzakkar है या फिर moannas है, पुल्लिंग है या फिर स्त्रीलिंग है। अब एक लफ्ज़ उठा लीजिए, तीर। तीर कमान से छूट गया या फिर छूट गई। तीर लफ्ज़ पुल्लिंग है या फिर स्त्रीलिंग है, muzakkar है या फिर moannas है, पता ही नहीं चल रहा है। हवा, हवा चल रही है या फिर चल रहा है। दवा, चांद, ज़मीन, गुलाब, कैसे पता करें? आखिर कोई ना कोई तरीका तो होगा जिसके ज़रिए हम पहचान सके कि लफ्ज़ moannas है या फिर muzakkar। तो फाइनली स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। अब आप लोगों को चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आ चुकी हूँ आप सभी लोगों के बीच muzakkar और moannas का trick लेकर। जी हाँ, स्टूडेंट काफ़ी परेशान रहते हैं और इनफैक्ट मैं भी जब स्टूडेंट लाइफ में थी तो मैं भी परेशान रहती थी कि ये लफ्ज़ का जिन्स क्या होगा। जीन्स पहनने वाला जीन्स नहीं समझिएगा, जिन्स ये Urdu grammar का पढ़ने वाला जिन्स है। जिन्स का मतलब होता है जेंडर यानी कि लिंग। हिंदी में आप लोग स्त्रीलिंग पुल्लिंग पढ़े होंगे, इंग्लिश में Masculine और फेमिनिन पढ़े होंगे। उसी तरीके से आप लोगों को उर्दू में जिन्स पढ़ना है, muzakkar और moannas, ठीक है। तो बचपन में मैं परेशान हो जाया करती थी, जब स्टूडेंट लाइफ में थी तो हमेशा ये टेंशन में रहती थी कि कैसे पहचाने कोई लफ्ज़ muzakkar है या फिर moannas, हवा चल रही है या फिर चल रहा है, तीर कमान से छूट गई या फिर छूट गया, सोना चांदी, कैसे पहचानेंगे कि स्त्रीलिंग है या फिर पुल्लिंग है। ये मैं परेशान रहती थी। और सबसे बड़ी परेशानी की बात ये थी कि उस वक्त मुझे बताने वाला कोई और नहीं था। कोई, मैं जिससे भी पूछती थी किसी को नहीं पता था, कोई बताने वाला था ही नहीं उस वक्त। तो इसी परेशानी को समझते हुए अब मैं आप सभी लोगों के साथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने दूंगी। मैं आप सभी लोगों की परेशानी को समझती हूँ, आप सभी लोगों की चिंताओं को समझती हूँ और इसी वजह से इस चिंता को मैं दूर करने के लिए आ गई हूँ। आज के इस वीडियो में आप लोगों को पता चलेगा muzakkar और moannas यानी कि स्त्रीलिंग और पुल्लिंग पहचानने का trick. जी हाँ, बहुत ही ज़बरदस्त, ख़तरनाक और धुआंधार trick है। ऐसा trick आप लोगों को पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलने वाला है। हाँ, अगर आप लोगों को मिलेगा भी ना तो हमारे द्वारा ही बताया गया होगा, क्योंकि इसके पहले भी मैं muzakkar और moannas पहचानने का trick बताई हूँ, तो इसका पहले वाला भी वीडियो आप लोग देख सकते हैं, यूट्यूब पर अवेलेबल है। लेकिन आज का ये वीडियो अलग हटकर है, मतलब कि इसके पहले मैं जितना भी trick बताई हूँ muzakkar moannas का, उससे कुछ यूनिक ये trick है, कुछ अलग हटकर है, एकदम नए अंदाज में आप लोग सीखने वाले हैं, ठीक है ना। तो बस कंसिस्टेंसी बरकरार रखें, स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए लास्ट तक वीडियो को देखिए, एकदम कंप्लीट देखिए। और मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि वीडियो के लास्ट तक पहुँचते पहुँचते एकदम आप लोग मास्टरमाइंड बन जाने वाले हैं। किसी भी लफ्ज़ को देखते ही आप लोग पहचान जाएंगे कि वो लफ्ज़ muzakkar है या फिर moannas। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग समझते हैं जिन्स को। जिन्स जिसको मतलब कि ये तो पहनने वाला जिन्स है नहीं, पढ़ने वाला जिन्स है। Urdu grammar का ये टॉपिक है जिन्स, जिसको हिंदी में कहा जाता है लिंग और इंग्लिश में कहा जाता है जेंडर। जिस तरीके से आप लोग हिंदी में स्त्रीलिंग और पुल्लिंग पढ़े होंगे, इंग्लिश में Masculine और फेमिनिन पढ़े होंगे, उसी तरीके से आप लोग को उर्दू में muzakkar और moannas पढ़ना है। आप लोग जानते हैं स्त्रीलिंग जिस नाम से किसी स्त्री जाति का होना पता चले उसे स्त्रीलिंग कहते हैं, जैसे कि चाची, मामी, नानी, काकी। तो इस नाम से स्त्री जाति का होना पता चले, किसी फीमेल का होना पता चल रहा है, तो इस तरह के नाम को क्या कहेंगे? हिंदी में स्त्रीलिंग, इंग्लिश में फेमिनिन और उर्दू में कहा जाता है moannas. ठीक है, उसी तरीके से जिस नाम से किसी पुरुष जाति का होना पता चले, किसी मेल का होना पता चले, उस तरह के नाम को कहा जाता है पुल्लिंग। और मतलब हिंदी में पुल्लिंग कहा जाता है, इंग्लिश में Masculine कहा जाता है और उर्दू में क्या कहते हैं? तो उर्दू में कहते हैं हम लोग muzakkar, जैसे कि दादा, मामा, चाचा, नाना, काका। ठीक है, तो इस नाम से किसी पुरुष जाति का होना पता चल रहा है, तो इस तरह के नाम को क्या कहेंगे उर्दू में? Muzakkar. ठीक है, तो I hope आप लोगों को Mozakkar moannas समझ में आ गया होगा, जिन्स समझ में आ गया होगा। जिन्स का मतलब लिंग, और जिन्स को दो भागों में यहाँ पर बांटा गया है, muzakkar यानी कि पुल्लिंग और moannas यानी कि स्त्रीलिंग। ठीक है, muzakkar जिस नाम से किसी मेल का होना पता चले, मैं यहाँ पर लिख भी दे रही हूँ मेल, जिस नाम से किसी मेल का होना पता चले, और moannas जिस नाम से किसी फीमेल का होना पता चले, किसी स्त्री जाति का होना पता चले, उस तरह के नाम को कहते हैं हम लोग moannas। ठीक है, अब इतना आसान सवाल आप लोगों के एग्जाम में नहीं पूछा जाता है कि बताइए बकरी में कौन सा जिन्स है, बकरी कौन सा जिन्स है, गाय, भैंस, हिरण या फिर चाचा, मामा, चाची, मामी, नानी, काकी, ये आसानी से आप लोग बता सकते हैं। लेकिन आप लोगों के एग्ज़ाम में इतना आसान क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। ऐसा लफ्ज़ उठाएगा जिसका आप लोग जिन्स नहीं जानते हो। जैसे कि मान लीजिए कलम, कलम बताइए, कलम muzakkar है या फिर moannas है? ये मेरा कलम है या फिर मेरी कलम है? क्या बोलेंगे हम लोग, मेरा कलम या फिर मेरी कलम? यहाँ पर आप लोग भी थोड़े देर के लिए सोच में ज़रूर पड़े होंगे कि आखिर कलम muzakkar है या फिर moannas है, क्या है? तो सुन लीजिए, यहाँ पर कलम जो लफ्ज़ है ना वो muzakkar है उर्दू लैंग्वेज के हिसाब से। उर्दू भाषा में कलम को muzakkar माना गया है यानी कि पुल्लिंग माना गया है। लेकिन अगर बात की जाए हिंदी लैंग्वेज में तो हिंदी भाषा में कलम को moannas यानी कि स्त्रीलिंग माना गया है। ठीक है, तो जिस दिन आप लोगों का उर्दू का एग्ज़ाम हो और उर्दू का जिस दिन एग्ज़ाम हो उसमें अगर क्वेश्चन पूछे कि कलम की जिन्स ज़ाहिर करे यानी कि कलम muzakkar है या फिर moannas है, तो आप लोग muzakkar टिक करके आइएगा। लेकिन जिस दिन आप लोगों का हिंदी का पेपर हो, हिंदी का एग्ज़ाम हो, अगर उसमें पूछ दिया कि कलम muzakkar है या फिर moannas है यानी कि स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, तो उस वक्त आप लोग स्त्रीलिंग टिक करके आएंगे यानी कि moannas टिक करके आएंगे। ठीक है ना, तो हिंदी लैंग्वेज में कलम moannas और उर्दू लैंग्वेज में कलम क्या हो जाएगा, तो muzakkar हो जाएगा यानी कि पुल्लिंग हो जाएगा। उसी तरीके से एक लफ्ज़ हो गया किताब। किताब क्या है बताइए? ये मेरी किताब है यानी कि किताब moannas है।
तीर, जो स्टार्टिंग में मैं एग्जांपल ली थी, तीर हो गया, बर्फ़ हो गया, हवा हो गया, दवा हो गया, तो ऐसा ऐसा लफ्ज़ उठाएगा जिसका आप Mozakkar moannas जानते ही नहीं हो। अब मान लीजिए तीर, तीर कमान से छूट गया या फिर छूट गई, तो ध्यान में रखिएगा तीर कमान से छूट गया यानी कि तीर जो लफ्ज़ है ना वो Muzakkar लफ्ज़ है। उसी तरीके से हवा, हवा चल रही है या फिर चल रहा है, तो हवा चल रही है, हवा लफ्ज़ क्या है, moannas है यानी कि स्त्रीलिंग है। उसी तरीके से दवा लफ्ज़ भी क्या है, moannas यानी कि स्त्रीलिंग है। एक और था बर्फ़, बर्फ़ पिघल गया या फिर पिघल गई, तो ध्यान में रखिएगा बर्फ़ पिघल गई, बर्फ़ लफ्ज़ भी जो है ना वो भी moannas यानी कि स्त्रीलिंग है। ठीक है, तो चलिए समझते हैं कि आखिर कैसे पहचानेंगे कि कोई लफ्ज़ स्त्रीलिंग है या फिर पुल्लिंग है, यानी कि Muzakkar है या फिर moannas है। देखिए मैं यहाँ पर लंबा चौड़ा बोर्ड पर लिख दी हूँ और इतना बड़ा मैं लिखी हूँ ट्रिक, यानी कि Muzakkar और moannas को पहचानने का ये सारा ट्रिक है। सबसे पहले समझते हैं Muzakkar को पहचानने का ट्रिक। कोई भी लफ्ज़ पुल्लिंग यानी कि Muzakkar है कि नहीं है, हम लोग कैसे पहचानेंगे। देखिए मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। सबसे पहला पॉइंट है कि तमाम दिनों के नाम, संडे, मंडे, ट्यूसडे, यानी कि सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, यानी कि सातों दिनों के नाम, सभी दिनों के नाम जो है ना सिर्फ जुमरात को छोड़कर Muzakkar कहलाता है। यानी कि सिर्फ बृहस्पतिवार को छोड़ दीजिए, जुमरात को छोड़ दीजिए और बाकी दिन के जितने भी नाम है ना वो सभी नाम Muzakkar यानी कि पुल्लिंग कहलाएंगे। Got it. आगे बढ़ते हैं, महीनों के नाम, तमाम महीनों के नाम, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, पूरा महीना ले लीजिए, पूरा का पूरा महीना का नाम जो है ना क्या कहलाएगा, Muzakkar यानी कि पुल्लिंग कहलाएगा। बताइए, लगा ना एकदम ख़तरनाक ट्रिक। तो इस बात पर लाइक तो बनता है। अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक ठोक दे और उसके बाद से कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि आप लोगों को ये ट्रिक कैसा लगा, धुआंधार, मज़ेदार, धमाकेदार लगा कि नहीं लगा। ठीक है, तो ये हो गया तमाम दिनों के नाम, सिर्फ जुमरात को छोड़ दीजिए, जुमरात ये जो दिन का नाम है ना ये हो जाएगा moannas यानी कि स्त्रीलिंग, और बाकी जितना भी दिन है वो Muzakkar कहलाएगा और तमाम महीनों के नाम Muzakkar कहलाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है हिंदी के तमाम मसदर। मसदर आप लोग समझते हैं वह लफ्ज़ जो किसी दूसरे लफ्ज़ से ना बना हो लेकिन उससे ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन जाए, ढेर सारे लफ्ज़ बन जाए। जैसे कि पढ़ना, पढ़ना से पढ़ने वाला, पढ़ता है, पढ़ती है, पढ़ेगी, पढ़ रही है। पढ़ना एक लफ्ज़ है जो ना तो किसी, पढ़ना जो लफ्ज़ है ये किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं बना हुआ है, ये अपने आप में एक लफ्ज़ है, लेकिन इससे ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन जा रहे हैं। जैसे कि पढ़ना से पढ़ने वाला, पढ़ने वाली, पढ़ती है, पढ़ेगी, पढ़ रही है। तो पढ़ना ये जो लफ्ज़ है वो क्या कहलाएगा, मसदर कहलाएगा। तो मसदर के लास्ट में ना होता है, जैसे कि पढ़ना, लिखना, दौड़ना, उठना, बैठना, ठीक है, लास्ट में ना ना आ रहा है, तो इस तरह के लफ्ज़ को क्या कहेंगे हम लोग, मसदर कहेंगे। तो जितने भी हिंदी के जितने भी मसदर हैं, हंसना, लिखना, दौड़ना, उठना, बैठना, भागना, चिल्लाना, लास्ट में ना ना ना, तो इस तरह के लफ्ज़ को आप क्या कहेंगे, Muzakkar कहेंगे। पढ़ना, लिखना, उठना, बैठना, ये सभी लफ्ज़ क्या कहलाया जाए, क्या कहलाएगा, तो Muzakkar यानी कि पुल्लिंग कहलाएगा। ध्यान में रखिएगा, ठीक है। बताइए, ये एकदम ज़बरदस्त ट्रिक है। आगे बढ़ते हैं, तमाम धातु और जवाहरात के नाम सिर्फ चांदी और कलई को छोड़कर। चांदी और कलई ये जो दोनों लफ्ज़ हैं ये कहलाएगा moannas यानी कि स्त्रीलिंग। लेकिन जितना भी चांदी और कलई को छोड़ दीजिए, इन दोनों को छोड़कर बाकी जितने भी धातु के नाम हैं, जवाहरात के नाम हैं, वो सभी नाम क्या कहलाएगा, Muzakkar कहला गए, Muzakkar यानी कि पुल्लिंग कहलाएगा। आगे बढ़ते हैं, तमाम पहाड़ों, समुद्रों और दरियाओं के नाम क्या कहलाएंगे, तो Muzakkar कहलाएंगे। सोचिए इतना ज़बरदस्त ट्रिक आप लोगों को बताया जा रहा है और आप लोग लाइक ना करें तो ये तो बहुत गलत बात है। फटाफट लाइक ठोक दे, ठीक है। और उसके बाद से आप लोगों को आज की इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, जितना ज़्यादा हो सके। और आज की इस वीडियो को स्टेटस भी लगाइए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोग इस वीडियो का फ़ायदा उठा सके। हो सके तो आप लोग के जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप है वहाँ पर शेयर मार दे फटाफट, जितना ज़्यादा हो सके, ठीक है। तमाम पहाड़ों, समुद्रों और दरियाओं के नाम क्या कहलाएंगे, Muzakkar कहलाएंगे। सिर्फ जमुना और गंगा नदी को छोड़ दीजिए। अच्छा एक और बात है, नदी जो लफ्ज़ है ना, नदी लफ्ज़ हो जाएगा moannas. यहाँ पर मैं लिख भी दे रही हूँ नदी। भले ही तमाम नदी, तमाम दरियाओं, समुद्रों और पहाड़ों के नाम Muzakkar है, लेकिन ये जो नदी लफ्ज़ है ना, ये moannas कहलाएगा। और नदी में जमुना नदी और गंगा नदी, ये दोनों जो है moannas यानी कि स्त्रीलिंग कहलाएगा। मतलब जमुना और गंगा नदी को छोड़ दीजिए और बाकी जितने भी दरियाओं के नाम हैं वो सभी दरियाओं के नाम Muzakkar कहलाएंगे। तमाम समुद्रों के नाम Muzakkar कहलाएंगे और तमाम पहाड़ों के नाम, जितने भी इस दुनिया में पहाड़ है सभी पहाड़ों के नाम क्या कहलाएगा, तो Muzakkar यानी कि पुल्लिंग कहलाएगा। आगे बढ़ते हैं, तमाम मुल्क, इस दुनिया में जितने भी मुल्क हैं ना, जितने भी देश, तमाम शहरों, बर्रे आज़मों और सितारों के नाम क्या कहलाएंगे, Muzakkar कहलाएंगे। सिर्फ ज़मीन को छोड़ दीजिए, ज़मीन जो है ना, ज़मीन यानी कि पृथ्वी, ज़मीन हो जाएगा moannas लफ्ज़ यानी कि स्त्रीलिंग। लेकिन ज़मीन को छोड़कर जितने भी सितारे हैं, सितारों के नाम यानी कि ग्रह, प्लानेट के नाम, ठीक है, बर्रे आज़मों के नाम, मतलब द्वीप, महाद्वीप जितने भी हैं, शहर हैं, इस इस दुनिया में जितने भी देश हैं, तमाम देश मतलब तमाम शहरों, मुल्कों और बर्रे आज़मों यानी कि द्वीपों और जितने भी सितारे हैं, सभी सितारों के नाम जो है ना क्या कहलाएंगे, तो Muzakkar कहलाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ तक तो हम लोग पहचान गए कि हाँ इतनी सारी चीज़ें, इतनी सारी चीज़ों के नाम जो है ना Muzakkar कहलाएंगे। लेकिन इतना मतलब बढ़िया ट्रिक, इतना ख़तरनाक ट्रिक लगाने के बावजूद भी अगर आप किसी लफ्ज़ को नहीं पहचान पा रहे हैं कि वो लफ्ज़ Muzakkar है कि नहीं है, तो फिर मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा भी लिख दी हूँ। देखिए, जिस लफ्ज़ के लास्ट में वा दिखाई दे, वा, उस लफ्ज़ को कहना है Muzakkar. जैसे कि सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, लास्ट में वाह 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 आ रहा है ना, तो जिस लफ्ज़ के लास्ट में वाह हो उसे क्या कहेंगे हम लोग, Muzakkar. तो सातवां क्या कहलाएगा, Muzakkar यानी कि पुल्लिंग कहलाएगा। आठवां, नौवां, दसवां, ये सभी लफ्ज़ Muzakkar कहलाएंगे। उसी तरीके से जिस लफ्ज़ के लास्ट में दान लिखा हुआ दिखाई दे, जिस लफ्ज़ के लास्ट में दान हो, उसको क्या कहना है, उसको Muzakkar ही कहना है, पुल्लिंग कहना है। जैसे कि नमक दान, लास्ट में क्या है, दान है। और फिर जिस लफ्ज़ के लास्ट में स्थान हो, यानी कि सीन ते में अलिफ जुड़ करता और न स्थान, तो उस तरह के लफ्ज़ को क्या कहेंगे कि Muzakkar है। जैसे कि गुलिस्तान और हिंदुस्तान, हम लोगों का हिंदुस्तान, तो लास्ट में स्थान है ना, तो हिंदुस्तान लफ्ज़ क्या कहलाएगा, Muzakkar कहलाएगा। गुलिस्तान लास्ट में क्या है, स्थान, तो ये क्या कहलाएगा, Muzakkar कहलाएगा। उसी तरीके से है ज़ार, जिस लफ्ज़ के लास्ट में ज़ार दिखाई दे आप लोगों को, उसको भी बिना सोचे समझे एकदम आंख बंद के muzakkar टिक कर देना है, ठीक है। एकदम आंख बंद कीजिए और muzakkar टिक कीजिए। बाज़ार, लास्ट में क्या है, ज़ार, तो इसको muzakkar टिक कर देना है। उसी तरीके से जिस लफ्ज़ के लास्ट में बान हो, बान, जैसे कि यक्का बान, निगाह बान, ठीक है, तो इस तरह के लफ्ज़ क्या कहलाएंगे, muzakkar यानी कि पुल्लिंग कहलाएंगे। आगे बढ़ते हैं, पन, जिस लफ्ज़ के लास्ट में पन हो, जैसे कि लड़कपन, दीवानपन, बचपन, तो वो भी muzakkar कहलाएगा। जिस लास्ट के जिस लफ्ज़ के लास्ट में पना हो, जैसे कि बचपना, लास्ट में पना है तो वो भी muzakkar कहलाएगा। जिस लफ्ज़ के लास्ट में आब हो, जैसे कि गुलाब, मैं बोल रही थी ना गुलाब, बताइए muzakkar है कि moannas है, तो देखिए लास्ट में गुलाब के लास्ट में क्या है, आब, आब प्रोनाउंस हो रहा है तो आब, गुलाब, तो ये क्या कहलाएगा, muzakkar कहलाएगा। कबाब muzakkar कहलाएगा, ठीक है। और जिस लफ्ज़ के लास्ट में हे हो, छोटी है, देखिए यहाँ पर छोटी हे है ना, जिस लफ्ज़ के लास्ट में छोटी हे हो लेकिन उसको पढ़ा नहीं जाता हो, जैसे कि पै, पेशा, पेशा, ये पैसा नहीं है, ये पेशा है लिखा हुआ है, पेशा, तो छोटी हे है लास्ट में लेकिन इसको पेशा नहीं पढ़ा जा रहा है, पेशा पढ़ा जा रहा है, पेशा, तो इसको क्या कहेंगे, muzakkar कहेंगे। मतलब हे को लिखा गया है यहाँ पर लेकिन पढ़ा नहीं जा रहा है, पेशा पढ़ा जा रहा है। उसी तरीके से हुक्का, हुक्का लिखा गया है लेकिन हुक्का पढ़ा जाएगा, हुक्का, ठीक है। रास्ता लिखा जाता है लेकिन रास्ता पढ़ा जाता है, यहाँ पर रास्ता भी हो जाएगा क्या, रास्ता। इसमें लास्ट में है तो है लेकिन इसको पढ़ा नहीं जा रहा है, रास्ता ना पढ़कर रास्ता पढ़ा जाता है, तो इसको क्या कहेंगे, muzakkar कहेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब देखिए लास्ट में ये जो ट्रिक है ना, इसको एकदम हंड्रेड परसेंट कंफर्म नहीं मान लीजिएगा, क्योंकि ये लास्ट वाला ट्रिक कभी-कभी गलत भी हो जाता है। जिस लफ्ज़ के लास्ट में अलिफ़ हो उसको हम लोग कहते हैं muzakkar, जैसे कि ताला, ताला के लास्ट में अलिफ़ है तो इसको हम लोग कहेंगे muzakkar। लेकिन जैसा कि मैं आप लोग को अभी बताई, ये ट्रिक कभी-कभी गलत भी साबित हो जाता है, ठीक है। कोई कोई ऐसा लफ्ज़ होता है जिसके लास्ट में अलिफ़ तो होता है लेकिन उसको muzakkar ना कहकर moannas कहते हैं हम लोग। जैसे कि मान लीजिए हवा, हवा, हवा के लास्ट में अलिफ़ है लेकिन हवा लफ्ज़ जो है ना वो muzakkar ना कहलाकर moannas कहलाता है। दवा, दवा के लास्ट में अलिफ़ है लेकिन क्या इसको हम लोग muzakkar कहेंगे? नहीं, दवा जो लफ्ज़ है ना वो moannas है। तो इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि ये लास्ट वाला जो ट्रिक है ना इसको हंड्रेड परसेंट कंफर्म नहीं मान लीजिएगा, क्योंकि ये कभी-कभी गलत भी हो जाता है, ठीक है। तो ये हो गया muzakkar लफ्ज़ को पहचानने का ट्रिक। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग समझते हैं कि कोई लफ्ज़ moannas है कि नहीं, ये हम लोग कैसे पहचानेंगे, यानी कि स्त्रीलिंग है कि नहीं है कैसे पहचानेंगे। moannas को पहचानने का ट्रिक मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। तो सबसे पहला पॉइंट है तमाम आवाज़। इस दुनिया में जितने भी आवाज़ है ना, तमाम आवाज़ों के नाम क्या कहलाएंगे, moannas कहलाएंगे। काएँ काएँ, म्याऊं म्याऊं, ढब ढब, डम डम, तो जितने भी इस दुनिया में जानवरों के नाम है या फिर किसी भी चीज़ का आवाज़ का नाम, जानवरों के आवाज़ का नाम, जानवरों का नाम नहीं, जानवरों का जो आवाज़ होता है, म्याऊं म्याऊं, कुक्कू, भो भो, ठीक है, तो जानवरों की आवाज़ के नाम या फिर किसी भी आवाज़ का नाम क्या कहलाएगा, moannas कहलाएगा, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, तमाम औज़ारों के नाम। इस दुनिया में जितने भी औज़ार हैं ना, सभी औज़ारों के नाम, सभी किताबों के नाम और सभी नमाज़ों के नाम क्या कहलाएंगे? moannas यानी कि स्त्रीलिंग कहलाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, तमाम ज़ुबानों के नाम। इस दुनिया में जितनी भी भाषा है ना, सभी भाषाओं, सभी ज़ुबानों के नाम क्या कहलाएंगे? moannas कहलाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, तमाम छोटे छोटे जानदारों के नाम। जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं ना, उन सभी कीड़े मकोड़ों के नाम, छोटे छोटे जानदारों के नाम क्या कहलाएंगे? moannas यानी कि स्त्रीलिंग कहलाएंगे। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा और भी एक्स्ट्रा मैं पॉइंट लिख दी हूँ, क्योंकि हो सकता है कि ये सभी ट्रिक का यूज़ कर ले और आप लोगों को पता ना चले कि वो लफ्ज़ moannas है कि नहीं है, तो यहाँ पर एक्स्ट्रा मैं लिख दी हूँ। जिस लफ्ज़ के लास्ट में नी हो, जैसे कि करनी लास्ट में नी है, घिरनी लास्ट में नी है, हिरनी लास्ट में नी है, तो इस तरह के लफ्ज़ क्या कहलाते हैं? moannas यानी कि स्त्रीलिंग कहलाते हैं। और जिस लफ्ज़ के लास्ट में छोटी ये हो, जैसे कि टोपी, कुर्सी लास्ट में छोटी ये छोटी ये और खुरपी लास्ट में छोटी है, तो इस तरह के लफ्ज़ moannas कहलाते हैं। लेकिन जिस तरह मैं यहाँ पर आप लोगों को बताई कि इसको हंड्रेड परसेंट कंफर्म मानकर नहीं चलना है, क्योंकि ये ट्रिक कभी कभी गलत भी साबित हो जाता है, उसी तरीके से ये वाले ट्रिक को भी आप लोगों को हंड्रेड परसेंट कंफर्म मानकर नहीं चलता है। हालांकि नाइन्टी फाइव परसेंट तो ये ट्रिक सक्सेस है, मतलब जिस लफ्ज़ के लास्ट में छोटी ये होता है उसको हम लोग moannas कहते हैं, लेकिन फाइव परसेंट में जो है ना गलती हो जाती है। जैसे कि मोती, मोती के लास्ट में छोटी ये है, लेकिन मोती जो है ना moannas लफ्ज़ नहीं है, यानी कि स्त्रीलिंग नहीं है, मोती हो जाएगा Muzakkar। तो यहाँ पर मैं लिख भी दे रही हूँ, मोती लफ्ज़ क्या कहलाएगा? Muzakkar कहलाएगा, यानी कि पुल्लिंग कहलाएगा। हालांकि मोती के लास्ट में छोटी ये है तो इसको तो moannas होना चाहिए, तो ये नाइन्टी फाइव परसेंट में से नहीं है, ये फाइव परसेंट में से है लफ्ज़ मोती, तो मोती हो जाएगा Muzakkar। तो यहाँ पर ये ट्रिक फेल कर गया ना। उसी तरीके से एक लफ्ज़ ले लीजिए हाथी, हाथी, हाथी के लास्ट में भी छोटी ये है, तो इसको moannas होना चाहिए, लेकिन हाथी लफ्ज़ जो है ना moannas ना होकर Muzakkar होता है। तो यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ हाथी भी क्या हो जाएगा? Muzakkar हो जाएगा। तो दोनों लफ्ज़ के लास्ट में छोटी ये है, लेकिन ये moannas नहीं कहला रहे हैं, तो यहाँ पर ये ट्रिक फेल हो गया ना। तो वही मैं बोल रही हूँ, नाइन्टी फाइव परसेंट ये ट्रिक जो है ना सक्सेस है, लेकिन फाइव परसेंट में ये ट्रिक फेल कर जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। moannas वो लफ्ज़ कहलाएगा जिस लफ्ज़ के लास्ट में कार हो, जैसे कि सरकार लास्ट में कार है, पुकार लास्ट में कार है, डकार लास्ट में कार है, तो ये सभी लफ्ज़ moannas यानी कि स्त्रीलिंग कहलाएंगे। आप लोग सुने होंगे सरकार को ये फैसला नहीं लेनी चाहिए थी, ठीक है, नहीं लेनी चाहिए थी, सरकार को हमारी बात सुननी चाहिए थी, तो सुननी चाहिए थी, सरकार क्या है? moannas लफ्ज़ है। आगे बढ़ते हैं, सुन, सरकार को मेरी बात सुनना चाहिए था नहीं, सुननी चाहिए थी, ठीक है, तो सरकार हो गया moannas। आगे बढ़ते हैं, जिस लफ्ज़ के लास्ट में ते हो, जैसे कि रहमत लास्ट में ते है, ज़हमत लास्ट में ते है, तो इस तरह के लफ्ज़ क्या कहलाते हैं? moannas यानी कि स्त्रीलिंग कहलाते हैं। उसी तरीके से जिस लफ्ज़ के लास्ट में टे हो तो वो भी moannas कहलाता है, जैसे कि थकावट तरावट, वट हो या फिर टे हो, वो सभी लफ्ज़ जो है ना monas कहलाते हैं। यहाँ पर देखिए टे है, टे है, ये क्या कहलाएंगे, monas. उसी तरीके से सीन, जिस लफ्ज़ के लास्ट में ये छोटी वाली सीन हो उस तरह के लफ्ज़ को भी हम लोग क्या कहेंगे, monas यानी कि स्त्रीलिंग कहेंगे। जैसे कि मिठास, प्यास, खटास, लास्ट में सीन सीन सीन, तो इसको हम लोग monas कहेंगे। तो I hope आप लोगों को muzakkar और moannas को पहचानने का ये सारा ट्रिक समझ में आ गया होगा। कैसा लगा ये सारा ट्रिक कमेंट बॉक्स में आप लोगों को लिख कर बताना है। ज़बरदस्त लगा, जो कुछ भी आप लोगों को समझाया गया है ये सारा ट्रिक समझ में आया है तो लाइक तो बनता है। फटाफट वीडियो को लाइक कर दे अभी तक लाइक नहीं किए तो, और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना है, एकदम दबा कर शेयर कीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब इस तरह के ट्रिक वाले वीडियोस अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मेक श्योर कि आप लोग नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लिए हो। नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है सब्सक्राइब करके, ताकि नोटिफिकेशन हर एक वीडियो का आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है ना। अब आप लोग यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ताकि आप लोग इसका मतलब एक दो तीन बार देख लेंगे तो ये सारा ट्रिक आप लोग के माइंड में फिट हो जाने वाला है। तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। अब आप लोग इसके अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए, बहुत जल्द इसका नेक्स्ट वीडियो भी अपलोड होगा। एकदम इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है, जिससे आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एकदम ट्रिक के साथ पढ़ाया जा रहा है। तो बस आप लोग इंतज़ार करें और ध्यान में रखें कि आप लोग नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखें हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनके पास वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच ही नहीं रहा है, वीडियो अपलोड कर दिया जा रहा है और नोटिफिकेशन उन तक नहीं पहुंच पा रहा है। वो इसलिए क्योंकि वो लोग चैनल को सब्सक्राइब तो किए हैं लेकिन नोटिफिकेशन बेल को ऑन नहीं किए हैं। तो आप लोग ध्यान में रखिए, नोटिफिक सब्सक्राइब कर लेने के बाद ध्यान में रखिए कि आप लोग नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लिए हैं कि नहीं, ठीक है। नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि ऑल वीडियो, सारे के सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।